Good morning M O M fifth sem students. Internet Windows utilities and applications के सब्जेक्ट के तहत uh, हम लोग आज स्टार्ट कर रहे हैं यूनिट टू और यूनिट टू uh, में पहला टॉपिक है basic elements for network connectivity. यहाँ नेटवर्क मिसिंग है। तो आज के लेक्चर हम लोग देखने वाले हैं कि ये मॉडम क्या होता है और ये नेटवर्क स्विच क्या होते हैं। ठीक है, तो हम लोगों का पहला यूनिट ऑलमोस्ट डन है। आज हम लोग देखने वाले हैं नेटवर्क और स्विच। इंडेक्स है आज के लेक्चर का, मॉडम ओवरव्यू, मॉडम क्या होता है, मॉडम की हिस्ट्री। उसके बाद हम लोग देखेंगे नेटवर्क स्विच क्या होता है और नेटवर्क स्विच की हिस्ट्री। तो देखिए मॉडम क्या होता है, जैसे कि ये मान लेते हैं हमने ना एयरटेल कंपनी का इंटरनेट कनेक्शन लिया हुआ है, तो वहाँ से क्या टेलीफोन लाइन आता है, टेलीफोन लाइन आता है, है ना, जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल फॉर्मेट में इंटरनेट कनेक्शन को या वॉइस जो भी जो इंटरनेट के जो मैसेजेस हैं, है ना, वो इलेक्ट्रिकल फॉर्मेट में या तो एनालॉग फॉर्मेट में आता है। मॉडम जो होता है वो क्या करता है, उस इंटरनेट के सर्विस को, है ना, स्विच में ले जा कर के कनेक्ट करता है, या तो हम इसको चाहें तो डायरेक्टली उस कंप्यूटर में भी कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो जो भी इंटरनेट की सर्विस है, चाहे हम एयरटेल से ले रहे हैं, आइडिया से ले रहे हैं, किसी से भी हमने ब्रॉडबैंड कनेक्शन लिया हुआ है, तो वो इलेक्ट्रिकल फॉर्मेट में इंटरनेट के सिग्नल्स को लाता है। इलेक्ट्रिकल फॉर्मेट मतलब एनालॉग, एनालॉग फॉर्मेट में। और यह मॉडम क्या करता है, उसे डिजिटल फॉर्मेट में चेंज करता है और स्विच में जोड़ने चाह, चाहते तो हम लोग इस सिग्नल को सीधे कंप्यूटर में जोड़ सकते थे, लेकिन स्विच में जोड़ने से ये फ़ायदा है इस इंटरनेट के सर्विस को। ये देखो, स्विच एक ऐसा डिवाइस होता है जो मल्टीपल कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट करते हैं, मल्टीपल नेटवर्क डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करते हैं। तो इसको स्विच में ले जाने से फ़ायदा ये होगा, इस स्विच के माध्यम से इस कंप्यूटर में तो गया ही गया, इसमें और भी कंप्यूटर्स को हम लोग जोड़ सकते थे। इसका अर्थ ये हुआ कि और भी कंप्यूटर्स में हम लोग इंटरनेट की सेवा को ले सकते थे। तो मॉडम क्या होता है? अ मॉडम और broadband modem is a hardware device that connects a computer और रूटर टू ब्रॉडबैंड नेटवर्क, है ना। तो यहाँ रूट, ये स्विच है, स्विच आप रूटर भी बोल सकते हो। तो ये ब्रॉड मॉडम एक ऐसा हार्डवेयर डिवाइस है, हार्डवेयर डिवाइस है जो हमारे रूटर को अथवा कंप्यूटर को डायरेक्टली ब्रॉडबैंड अथवा इंटरनेट से कनेक्ट करता है, है ना। एक और, एक और बार इस डेफिनेशन को बता रहा हूँ। मॉडम एक ऐसा हार्डवेयर डिवाइस होता है जो हमारे रूटर अथवा कंप्यूटर को ब्रॉडबैंड नेटवर्क से कनेक्ट करता है, ठीक है। For example cable modem, DSL DSL modem are two examples of these types of modem. ये दो एग्जाम्पल हैं, केबल मॉडम और डीएसएल मॉडम। समझ में आ ही गया होगा मॉडम क्या होता है। एक ऐसा हार्डवेयर नेटवर्क हार्डवेयर डिवाइस होता है जो हमारे रूटर को अथवा कंप्यूटर को ब्रॉडबैंड नेटवर्क से कनेक्ट करता है। तो ये सिंपल सा है मॉडम का डेफिनेशन। अब देखो मॉडम को ना मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर भी बोलते हैं। देखिए मॉड्यूलेटर मतलब क्या, मैंने बताया कि भाई ब्रॉडबैंड से इलेक्ट्रिकल फॉर्मेट में आ रहा है तो ये डेटा एनालॉग सिग्नल में है, और ये मॉडम क्या करता है, उसको डिजिटल फॉर्मेट में चेंज करके कंप्यूटर तक पहुंचाता है। तो देखिए मान लो मैं कोई मैसेज को भेज रहा हूँ, यहाँ से कोई मैसेज भेज रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ तक तो यहाँ तक तो डिजिटल फॉर्मेट में रहेगा डेटा, और ये, ये मॉडम क्या करेगा उसको एनालॉग, क्योंकि ये जो केबल है वो एनालॉग फॉर्मेट में डेटा को ले जाती है और इधर जो डेटा है वो डिजिटल फॉर्मेट में। जब मैं भेजूंगा डेटा को तो डेटा डिजिटल से एनालॉग में चेंज होगा, तो इसको बोलेंगे मॉड्यूलेटर। तो जब हमारा मॉडम जो है, है ना, किसी डिजिटल सिग्नल को एन, एनालॉग सिग्नल में चेंज करता है तो यह मॉड्यूलेटर कहलाता है। और मान लो हम लोग यहाँ से कोई डेटा को डाउनलोड करेंगे तो इंटरनेट से डेटा जो एनालॉग फॉर्मेट में आएगा और मॉडम उसे डिजिटल फॉर्मेट में चेंज करेगा, तो ये डीमॉड्यूलेटर। तो मॉडम को मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर डिवाइस भी बोलते हैं, ठीक है। तो वही बात यहाँ समझाया जा रहा है कि a modem is a hardware that allows a computer to send and receive information over telephone lines. Modem एक ऐसा डिवाइस है जो टेलीफोन लाइन से डेटा को सेंड करने और रिसीव करने में हेल्प करता है। When sending a signal the device converts digital data to analog audio signal, ठीक है। जब हम लोग डेटा को सेंड करते हैं यहाँ से तो वो क्या करता है, डिजिटल को एनालॉग में चेंज करता है, तो इसी को ही मॉड्यूलेट्स बोलते हैं, मॉड्यूलेटर बोलते हैं मॉडम को, ठीक। Similarly when an analog signal is received, यहाँ से कोई एनालॉग सिग्नल रिसीव किया जाता है, the modem converts it back to digital signal. तो मॉडम क्या करता है, उसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, तो ये डीमॉड्यूलेटर का काम हो गया, ठीक है। और सबसे पहला जो मॉडम आया था वो 1960 में आया था, अमेरिका के A T N, A T and T laboratory एक कंपनी वहाँ उनने बनाया था, और उस मॉडम का नाम था डेटाफोन। उसके बाद में डेनिस हेज ने और, अ, ही, हीथरिंग, हीथरिंगटन ने रिलीज़ किया बाद में एक मॉडम AT one zero three A, ठीक है, 1977 में। तो ये दूसरा मॉडम था, ये पहला मॉडम था डेटाफोन। ये तो था जनरल हिस्ट्री मॉडम का। अब देखते हैं नेटवर्क स्विच। तो भाई नेटवर्क स्विच एक ऐसा नेटवर्किंग डिवाइस होता है जो मल्टीपल कंप्यूटर्स को नेटवर्क में कनेक्ट करने का काम करता है। A switch is a device in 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 a computer network that connects other devices together, है ना, अदर डिवाइसेस को आपस में अब कनेक्ट करने के लिए नेटवर्क डिवाइस का प्रयोग देख लीजिए भाई, है ना। अब ये स्विच से कनेक्टेड, ये स्विच से कनेक्टेड, ये तो मल्टीपल डिवाइसेस को नेटवर्क के आपस में कनेक्ट करता है। Multi multiple data cables are plugged into a switch. ये देख लो, ये डेटा केबल है। Multiple data cables are plugged into switch, मतलब इसमें जोड़ दिए जाते हैं। To enable communication between different network devices. अभी इनको आपस में जोड़ा क्यों गया है? ताकि ये कंप्यूटर ए जो है वो बी से कम्युनिकेट कर पाए, ये जो है इसे, तो सारे आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। इसी वजह से आपस में मल्टीपल नेटवर्क डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए इस नेटवर्क स्विच का प्रयोग किया जाता है। A network switch is a multi-port network bridge that uses MAC addresses to forward data. तो ये जो नेटवर्क स्विच होता है मल्टी पोर्ट, ये देख लो, पहला पोर्ट, दूसरा पोर्ट, तीसरा पोर्ट, चौथा पोर्ट। पोर्ट क्या होता है? एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ से हम लोग कनेक्ट करते हैं किसी डिवाइस को। तो ये मल्टी पोर्ट डिवाइस है भाई स्विच, जो डेटा को ना, हर एक मशीन का मैक एड्रेस होता है, मैक, मैक एड्रेस। तो डेटा को कैसे सेंड करती है एक दूसरे को, एक दूसरे मशीन को मैक एड्रेस के आधार पर। Switch for Ethernet are the most common form of network switch. तो जो हम लोग आपके कंप्यूटर लैब में जो स्विच यूज़ किए हो, है ना, उसे ईथरनेट स्विच बोलते हैं। तो वो स्विच सबसे कॉमन टाइप का है स्विच जिसको हम लोग प्रयोग करते हैं। The first Ethernet switch was introduced by Kalpana in 1990। ठीक है, 1990 में पहला नेटवर्क स्विच का ईजाद किया गया था। तो आज के LECTURE में इतना ही, है ना। आज हमने देखा मॉडम क्या होता है, मॉडम का वर्क क्या होता है, पहला मॉडम कब आया था, और उसके बाद हल्का सा ओवरव्यू हमने देखा स्विच क्या होता है, स्विच क्या करता क्या है, है ना, और वो कैसे काम करता है, और उसका जनरल हिस्ट्री देखा हमने। Thank you very much for today's lecture.